हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल BC Centre में। तो आज हम बताने वाले हैं F Y U G P semester third जिनका सेशन बाईस से छब्बीस जो sec paper है वो हिंदी में होगा या english में होगा, ठीक है, यानी कि पेपर कैसा रहेगा। ये कन्फ्यूजन तब आया जब एक स्टूडेंट ने मेरे पास कमेंट किया कि सर जब हम बुक लेने जा रहे हैं sec paper का, चाहे वो डिजिटल एजुकेशन हो चाहे डिजिटल मार्केटिंग हो, बुक सारा english में अवेलेबल है, तो क्या पेपर हिंदी में होगा या english में होगा। अभी तक हम लोग यही समझते आ रहे हैं कि सेमेस्टर थर्ड का सारा पेपर english पेपर को छोड़ करके सारा पेपर जो लोग हिंदी रखें, ठीक है, सारा का सारा पेपर हिंदी में आएगा। लेकिन जब ये बुक english में प्रिंट हुआ है, स्टूडेंट लोग कमेंट कर रहे हैं तो सबको कन्फ्यूज हो, हो रहे हैं, ठीक है, सारे लोग क्या हो रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं कि पेपर हिंदी में आएगा या english में आ रहा है। अभी तक हम भी यही सोच रहे थे कि पेपर हिंदी में ही आएगा, लेकिन जब स्टूडेंट ने मेरे पास बुक सेंड किया तो मैंने भी देखा कि english में प्रिंट किया गया, ठीक है। तो ये कन्फ्यूजन पाँच परसेंट मुझे भी हो गया, ठीक है। लेकिन मैं श्योर के साथ, दावा के साथ कह सकता हूँ कि पेपर हिंदी में ही होने वाला है, लेकिन मैं हंड्रेड परसेंट आप श्योर नहीं हूँ क्योंकि बुक english में प्रिंट हुआ है, तो मुझे थोड़ा सा पता करने की ज़रूरत है, ठीक है। ये आज ही की बात है, तो मैं आज आप लोगों को ये जानकारी मैं दे रहा हूँ, ठीक है। और मैं बहुत ही जल्द आप लोगों को जो फाइव परसेंट मैं अनश्योर हूँ, यानी कि श्योर नाइन्टी फाइव परसेंट हूँ कि हिंदी में आएगा, बाकी जो फाइव परसेंट मैं श्योर नहीं हूँ इसको मैं जल्द ही टेलीग्राम ग्रुप पर सेंड कर दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में जा करके आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे हम मैसेज कर देंगे कि sec paper जो होगा आपका वो english में होगा कि हिंदी में। लेकिन मैं अभी आप लोगों को सजेशन दे रहा हूँ कि नाइन्टी फाइव परसेंट हिंदी में आएंगे, ठीक है। इसका प्रूफ भी मेरे पास है, दिखाएंगे, ठीक है। और अभी आप लोगों को हिंदी से ही पढ़ना है, अगर आप english में कंफर्टेबल हैं तो आप english में पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं, बेटर है। बट जो लोग english थोड़ा वीक है, कमज़ोर है, वो लोग आप अभी sec paper hindi में पढ़िए और हम भी हिंदी में ही तैयारी करवाएंगे आप लोगों को। अब देखिए बहुत लोग जो कमेंट करें कि बुक english में प्रिंट किया गया है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए बुक में क्या लिखा गया यहाँ पे, ठीक है। बुक में ये लिखा गया कि vbu sec digital education English। हो सकता है कि जो बुक प्रिंट किया गया है इसके पास हिंदी कंटेंट ना हो तो ये english में प्रिंट कर दिए, ठीक है। इसके पास हिंदी का कंटेंट अगर नहीं होगा तो english में प्रिंट क्यों होंगे। अगर ये पेपर english में ही आना रहता तो यहाँ पे vbu sec digital education English नहीं लिखते हो, क्योंकि english में ही अगर आता तो सबको english पढ़ना ही पढ़ना है। लेकिन यहाँ पे english लिखे हैं, इसका मतलब english में प्रिंट किए हैं। हो सकता है ये जल्द हिंदी में भी करेंगे या तो नहीं भी करेंगे, मुझे नहीं पता। बट मैं इतना दावा के साथ कह रहा हूँ कि पेपर हिंदी में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। लेकिन जब स्टूडेंट का कमेंट इस तरह से आया तो मुझे भी थोड़ा सा कन्फ्यूज हो गया। तो मैं बहुत ही जल्द इस पर मैं बात करके आप लोगों को मैं टेलीग्राम पे एक ग्रुप छोड़ दूँ, एक मैसेज छोड़ दूंगा कि हिंदी में आएगा कि english में। लेकिन अभी आप लोग हिंदी में ही आएगा पेपर, ये समझ करके तैयारी अपना बरकरार रखिए। मैं भी important question विथ आंसर में करवाऊंगा। और लास्ट बात, मैं जो sec paper करवाऊंगा वो डिजिटल एजुकेशन या तो डिजिटल मार्केटिंग, ये दोनों मैं करवाऊंगा, डिजिटल एजुकेशन भी और डिजिटल मार्केटिंग भी। इसके अलावा मैं तीसरा सब्जेक्ट नहीं करा पाऊंगा क्योंकि एक टीचर हर सब्जेक्ट के साथ अलग अलग कैटेगरीज वाले सब्जेक्ट को भी तैयारी नहीं करवा सकते, ठीक है। तो sec paper से हम डिजिटल एजुकेशन और डिजिटल मार्केटिंग, यही दोनों सब्जेक्ट का हम तैयारी करवा सकते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि आप मजबूरी में आकर के डिजिटल एजुकेशन या डिजिटल मार्केटिंग ही ले लो। अगर कॉलेज आपको रिफर कर रहा है तभी आपको ये लेना है, ठीक है। नहीं तो अगर आपको दूसरा सब्जेक्ट लेने के लिए बताया जा रहा है तो आप दूसरा ले सकते हैं और खुद से आप थोड़ा सा हैंडल करके पढ़ सकते हैं। बाकी सारा सब्जेक्ट तो हम तैयारी करवा ही देंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में अपना राय जरूर देंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।